तो गाइस एक मूवीज डाउनलोडिंग साइट के अंदर या फिर किसी भी कंटेंट डाउनलोडिंग साइट के अंदर जहां पर आप दूसरों का कंटेंट शेयर करते हो अपनी साइट के ऊपर, उसके अंदर आपको बहुत सारी डिफिकल्टीज आती हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं, लीगल एक्शंस भी आते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको वो सारी दिक्कतें, प्रॉब्लम्स बताने वाला हूं और उनके सोल्यूशन क्या क्या है, कैसे हम उन्हें फिक्स कर सकते हैं, सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूं। तो अगर आप भी एक मूवी Downloading Website बना के अर्निंग करने का सोच रहे हो या फिर आप हमारी Movies Downloading Website की जो सीरीज है उसे फॉलो कर रहे हो, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहना ताकि आप कहीं जेल में ना फंस जाओ पैसे कमाने के चक्कर में। Hello guys, welcome to our YouTube channel Web Beast. तो गाइस एक मूवी डाउनलोडिंग साइट को जब भी आप स्टार्ट करते हो तो इनिशियल डेज में आपको कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं होती, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जैसे जैसे आपकी साइट ग्रो होती है, आपकी साइट रैंक होना स्टार्ट हो जाती है गूगल की टॉप पोजीशंस के ऊपर और आपको ट्रैफिक आने लग जाता है, तो फिर आपकी प्रॉब्लम्स भी बढ़ने लग जाती हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको सारी प्रॉब्लम्स इन डेप्थ बताने वाला हूं कि कैसे वो स्टार्ट होती हैं, स्टार्टिंग में क्या प्रॉब्लम्स आएंगी, फिर जैसे आपकी साइट और ज्यादा ग्रो करेगी तो फिर कैसे आपकी प्रॉब्लम्स भी बढ़ेंगी, वो सारी चीजें मैं आपको आज एक्सप्लेन कर दूंगा। तो यार एक बार आपकी साइट रैंक हो जाए, आपकी साइट के ऊपर ट्रैफिक आने लग जाए, तो जो सबसे पहली प्रॉब्लम आपको आने लगती है that is DMCA, digital millennium copyright act. ये यूएसए का कोई रूल है और ये यूट्यूब के ऊपर भी इंप्लाई होता है और गूगल के ऊपर भी इंप्लाई होता है। तो अगर आप किसी भी अदर बंदे का कोई कंटेंट डालते हो तो वो बंदा आपके ऊपर डीएमसीए जो है वो मार सकता है और उसके बाद वो जो कंटेंट है वो यूट्यूब से भी हट जाएगा अगर यूट्यूब पे डाला होगा, और अगर वो गूगल के ऊपर पड़ा हुआ है, कोई इंडेक्स्ड है आपका लिंक, तो वो लिंक गूगल से हट जाएगा। तो सिंपली क्या होता है, सपोज आपने कोई लेटेस्ट मूवी डाली और उस मूवी के जो कंपनी है या ओनर है उनने डीएमसीए आपकी साइट के ऊपर मारा, तो आपको जो लिंक रैंक हुआ है वो गूगल से हट जाएगा, बस इतना सही होता है। सपोज आपकी साइट के पांच लिंक रैंक्ड थे और एक पे उनने डीएमसीए मार दिया, तो वो जो लिंक है वो टॉप पोजीशन से गायब हो जाएगा और जो नीचे के लिंक है वो ऊपर आ जाएंगे और बाकी आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। इस चीज को फिक्स करना इंपॉसिबल है, आप कुछ नहीं कर सकते। बस ये चीज दिमाग में रखना कि जब भी आपको अपनी साइट क्रिएट करनी है, आपको एक होस्टिंग खरीद के उसके ऊपर ये जो अपनी साइट है वो बनानी है, क्योंकि अगर आप ब्लॉगर के ऊपर ये साइट बनाओगे तो ब्लॉगर आपके तीन डीएमसीए पे आपका अकाउंट बैन कर देगा और जब उसका मन करता है वो तब भी बैन कर देता है। तो अगर आप ये बैनिंग से बचना चाहते हो तो आपके पास होस्टिंग होनी चाहिए, और जो होस्टिंग मैं आपको रेकमेंड करूंगा that will be Hostinger. Hostinger आपको सिर्फ तीन हजार रुपए के अंदर एक साल के लिए होस्टिंग दे देता है, एक डोमेन नेम आपको फ्री में मिलता है, एसएसएल सर्टिफिकेट फ्री में मिलता है। उसी के साथ साथ आप हंड्रेड वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो उसी सेम होस्टिंग को यूज करके। होस्टिंगर से अपनी बेस्ट डील को एक्टिवेट करने के लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पे क्लिक करके आपकी बेस्ट डील एक्टिवेट हो जाएगी। डील एक्टिवेट होने के बाद चेकआउट के टाइम पे आप WEBBEAST Coupon Code को यूज कर सकते हैं, आपको एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैं पर्सनली होस्टिंगर को भी यूज करने लग गया और मुझे बहुत बढ़िया इनकी सर्विस लगती है, तो आप भी डेफिनेटली इसे यूज कर सकते हो। तो ये जो डीएमसीए का प्रोसेस है ये इवेंचुअली चलता जाएगा, क्योंकि आप न्यू मूवीज को, न्यू कंटेंट को अपलोड करते रहोगे और जो कंपनीज हैं वो अपनी अपना जो भी लिंक आपका रैंक करेगा उसे वहां से हटवाने लग जाएंगे और ये जो प्रोसेस है ये कंटिन्यू होता रहेगा।
ये प्रॉब्लम जब थोड़ा सा ज्यादा बढ़ जाएगा तो फिर हम लैंड करेंगे सेकंड प्रॉब्लम के ऊपर, जो कि होगा कि आपका होस्टिंग अकाउंट ही बैन हो जाएगा। सपोज आपने होस्टिंगर के ऊपर या फिर गो डैडी के ऊपर अपनी साइट को होस्ट किया हुआ है, तो जो कंपनी है वो आपकी जो होस्टिंग कंपनी है इसको मेल भेजेंगे कि ये बंदा बार बार हमारा जो डीएमसीए है इसे वायलेट कर रहा है और आप इसका जो अकाउंट है इसे डिलीट कर दो। तो वो सिंपली क्या करेंगे, आपका जो भी फाइल्स पड़ी हुई हैं आपके डेटाबेस के अंदर, आपके जो भी फोल्डर के अंदर, वो सब कुछ रुक जाएगा, वहीं पे फ्रीज हो जाएगा और वो कुछ टाइम के बाद डिलीट कर देंगे जो भी आपकी होस्टिंग कंपनी होगी। इसके अंदर आपका जो होस्टिंग प्लान है वो भी आपका खत्म हो जाएगा। सपोज आपने तीन हजार रुपए का होस्टिंग प्लान लिया है और आपको मान लो आठ नौ महीने बाद ये इशू आता है, तो आपका जो आठ नौ महीने तक का जो भी है सब कुछ जीरो हो जाएगा और उसके बाद आपको दोबारा से स्टार्ट करना पड़ेगा। लेकिन यहां पर डोमेन आपके पास रहेगा, आप एक न्यू होस्टिंग को परचेज करके दोबारा से अपनी जो भी डोमेन है उसको लिंक करके कंटेंट को अपलोड करके दोबारा से आप उसी साइट के ऊपर उसी लेवल से काम शुरू कर सकते हो। इसमें ज्यादा दिक्कत नहीं आती है, बस आपको एक डेढ़ घंटे का काम बढ़ जाता है, आपको कंटेंट दोबारा से अपलोड करना पड़ता है होस्टिंग के ऊपर। अब इन चीजों से बचने के लिए आप जो फाइल्स हैं उन्हें टेलीग्राम चैनल्स के ऊपर अपलोड कर सकते हो, लेकिन उसमें भी सेम इशू आएगा यार कि जो कंपनीज हैं वो आपके टेलीग्राम चैनल को ही बैन करवा देंगी या फिर डिलीट करवा देंगी, तो आपको बार बार कंटेंट अपलोड करना पड़ेगा और इसका कोई भी सोल्यूशन नहीं है। अब जब आपकी जो साइट है वो मल्टीपल बार आपकी होस्टिंग उनने कैंसिल कर दी, कंपनी ने उन्हें दिखा कि यार ये बंदा मान ही नहीं रहा है, तो फिर हम लैंड करेंगे अपनी थर्ड प्रॉब्लम के ऊपर, जहां पर वो आपकी जो डोमेन नेम है उसी को बैन कर देंगे। सपोज आपने ले ली one two three movies India dot com आपने परचेज करी हुई थी और आपके ऊपर पहले डीएमसीए आए, फिर उनने तीन चार बार आपका होस्टिंग अकाउंट भी बंद करवाया, आप फिर भी अपलोड कर रहे हो, अपनी साइट से पैसे कमा रहे हो, तो फिर जो थर्ड प्रॉब्लम आएगा कि आपकी वो डोमेन को कैंसिल कर देंगे, जो आपकी डोमेन है वो आपसे ले ली जाएगी और फिर आप कुछ नहीं कर पाओगे। ये एक बहुत ही सीरियस इशू है। अगर आप इस पोजीशन पे लैंड कर जाते हो तो फिर ऑलमोस्ट आपकी जितनी मेहनत होती है वो आपकी बिल्कुल जीरो हो जाती है, क्योंकि यहां से आप रिवाइव नहीं कर सकते हो, आपके पास डोमेन का एक्सेस नहीं होता है, तो आप उस डोमेन के ऊपर मतलब कोई भी रीडायरेक्शन नहीं लगा सकते। जो भी आपका ट्रैफिक वहां पर गया हुआ है, जो भी आपने बैकलिंक्स बनाए हुए हैं, वो सब कुछ वहीं से जीरो हो जाता है। आपके पास उस डोमेन का एक्सेस नहीं रहेगा और फिर आप वहां से कंटिन्यू नहीं कर पाओगे। और ये इशू अगर आपको आता है तो इसका सोल्यूशन तो इतना सही है कि आप एक न्यू डोमेन को परचेज करो, न्यू होस्टिंग लो, वहां पर डोमेन को कनेक्ट करो, अपना कंटेंट दोबारा से डालो और कंटेंट डालना स्टार्ट कर दो। और जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियोस में आपको बताया कि डीएमसीए यहां पर आते रहते हैं, लोगों की साइट उड़ेंगी और आपकी साइट वहां पे पहुंचेगी, फिर आपकी साइट भी एक टाइम पे उड़ेगी और दूसरे लोगों की साइट वहां पे आएगी, तो इसीलिए आपकी साइट बहुत जल्दी रैंक कर जाएगी दोबारा से, बट यहां पर आपका जो पुराना ट्रैफिक था वो यहां से गायब हो जाएगा। तो इसमें मेजरली लोग क्या करते हैं कि वो एक जो डोमेन नेम लिया है उसकी सारी एक्सटेंशंस ले लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए आपने लिया था one two three movies India dot com, तो वहां पर लोग उसके लिए डॉट Co dot U K dot org dot net जितनी भी एक्सटेंशन होती हैं डॉट ऑनलाइन ये सभी खरीद के रख लेते हैं। तो एक एक करके जब ये बैन हुई तो फिर दूसरी के ऊपर स्टार्ट कर दिया तो लोग उसे सर्च करते रहेंगे। जब लोग आपकी साइट के ऊपर आएँगे तो वो सर्च करेंगे one two three movies India ऐसे करके सर्च करेंगे तो जब आपने उसकी जो दूसरी डोमेन्स ली हुई हैं, आप दोबारा से कंटेंट डाल दोगे तो आपकी साइट बहुत जल्दी रैंक कर जाएगी और आपके लिए वहाँ से कंटिन्यू करना थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। सारा ट्रैफ़िक तो नहीं आपको आने लग जाएगा, लेकिन आपको जो इनिशियल ट्रैफ़िक चाहिए ग्रोथ के लिए, वो आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। तो गाइज़ यहाँ तक मैंने आपको जितने भी इश्यूज़ बताए हैं कंटेंट Downloading Websites को लेकर या Movies Downloading Website को लेकर, ये ऑलमोस्ट सभी लोगों को आते हैं और वो किसी भी निश में हो, उनको ये प्रॉब्लम्स किसी ना किसी लेवल के ऊपर आ सकती हैं। लेकिन इसके ऊपर अगर चीज़ें एस्केलेट करती हैं तो यार वो फिर लैंड करती हैं फोर्थ प्रॉब्लम के ऊपर कि आपको जेल वगैरह का कोई डर आ जाए, जो कि बहुत सारे बिगिनर्स को रहता है। तो जो जेल जाना है वो इतना ज़्यादा सिंपल नहीं है। आपको जो पुराने मैंने आपको पिछले स्टेप्स बताए हैं वो भी फॉलो करने पड़ते हैं और उसके बाद भी अगर आप ना मानो और आप बहुत ही ज़्यादा मतलब परेशान कर दो उन कंपनियों को तो फिर वो आपके खिलाफ लीगल केस भी कर देते हैं कि ये बंदा है, ये बार बार डाल रहा है बार बार डाल रहा है, इसे हमने वार्निंग्स भी दी हैं, ये कंटेंट नहीं हटाता है और उसे डाल के रखता है, तो आपको वहाँ पर फिर जेल भी जाना पड़ सकता है, क्योंकि ऑल इन ऑल ये काम तो इलीगल ही है। आप दूसरे का कंटेंट अपनी साइट के ऊपर डाल रहे हो और वहाँ से पैसे कमा रहे हो, काम तो इलीगल है, बट फिर आप जब बहुत ज़्यादा ही लेवल के ऊपर ये चीज़ एस्केलेट हो जाती है तो फिर आपको जेल का भी डर रहता है। अब जेल से बचने का एक ही सिंपल सा फंडा है कि अगर आप इंडिया में हो तो आप फिर फॉरेन कंट्रीज़ को टारगेट करो, आप यूएस, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया या फिर आप यूएई या फिर कोई भी मतलब अदर कंट्रीज़ का आप कंटेंट पायरेट करो और उस कंटेंट का अगर आप करोगे तो फिर वहाँ की गवर्नमेंट यहाँ पर ज्यादा कुछ कर नहीं पाएँगी। यही चीज होती है कि लोग इंडिया में फ्रॉड करते हैं और बाहर चले जाते हैं क्योंकि वहाँ पर फिर ज्यादा पावर नहीं रहती इंडियन गवर्नमेंट के पास। और वही चीज आपके साथ भी होगी कि आप इंडिया में बैठे हो, आप दूसरी कंट्रीज का जो कंटेंट है वो डाल रहे हो अपनी साइट के ऊपर, तो वो कंट्रीज आपको ज्यादा कुछ कर नहीं पाएँगी, तो इससे आपका जेल वाला जो डर है वो कभी आपके दिमाग में आएगा नहीं। बट अगर आप इंडिया में रह के इंडिया की मूवीज को ही शेयर करोगे, बॉलीवुड, हॉलीवुड या फिर जो हमारी तमिल वगैरह होती हैं उनका करोगे, तो फिर आपको फ्यूचर में जाके थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, लेकिन वो जेल वाली दिक्कत नहीं होगी आपको, पहले बाकी चीजें आएँगी। जब आपको वो चीजें होने लग जाएँ तो फिर आप यहाँ से डिस्टेंस भी कर सकते हो और ज्यादा चीजें बढ़ ना जाएँ तो उसके लिए आपको जो है कॉशनरी हमेशा रहना पड़ेगा। इस लेवल के ऊपर मुझे नहीं लगता यार कोई और आपको इशू आ सकता है Movies Downloading साइट के अंदर, बट ये जितने भी इश्यूज मैंने आपको बताए हैं ये मतलब आप नोट कर सकते हो। अगर आप इनको बेयर कर सकते हो, आप इतनी हैजल ले सकते हो कि अगर आपको डीएमसीए आए या फिर आपकी होस्टिंग बैन हो जाए, आपकी डोमेन बैन हो जाए, तो आप दोबारा से जो मैंने प्रोसेस आपको बताया कि होस्टिंग परचेज करके री अपलोड करो या न्यू डोमेन के ऊपर काम करना स्टार्ट करो, अगर आप ये कर सकते हो तो आप डेफिनेटली Movies Downloading साइट से भर भर के ट्रैफिक भी ले सकते हो और अर्निंग भी कर सकते हो। और जैसे मैंने आपको बताया कि फर्स्ट प्रॉब्लम आएगी, सेकंड आएगी, थर्ड आएगी, फोर्थ आएगी, इनके अंदर मंथ्स, ईयर्स लग जाते हैं। पहले तो आपको बहुत महीनों तक, सात आठ महीने तक सिर्फ डीएमसीए ही आएंगे, फिर आपका होस्टिंग अकाउंट बैन होना स्टार्ट होगा, तो फिर दस पंद्रह महीने आपके होस्टिंग अकाउंट ही बैन होते रहेंगे। तो जब तक ये प्रोसेस चलता है तो दो तीन साल आपके निकल जाएंगे, तब तक आप अच्छा खासा पैसा यहां से कमा पाओगे, क्योंकि ये जो Movies Downloading साइट है इनके कीवर्ड्स के अंदर आपको मिलियंस ऑफ विजिटर्स मिलते हैं। और जैसे मैंने आपको अपनी केस स्टडी वाली वीडियो में दिखाया था यार कि साइट्स के अंदर एक सिंगल कीवर्ड से आपको मिलियन में ट्रैफिक आ सकता है। तो अगर आप इन कीवर्ड्स को टारगेट करते हो तो डेफिनेटली आपकी साइट में मिलियंस में विजिटर्स आएंगे और उन्हें मोनेटाइज करके किसी भी अल्टरनेटिव से आप डेफिनेटली अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। और जो जो अल्टरनेटिव्स मैंने रेकमेंड किए हैं आपको पिछली वीडियो के अंदर, वो आप डेफिनेटली ट्राई आउट करना, आपको अच्छे रेट्स भी मिलेंगे और आपको अर्निंग भी बहुत अच्छी होगी और वहां पे अप्रूवल भी बहुत ईजिली आपको मिल जाता है। I hope आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। मैंने अपनी तरफ से सब कुछ क्लियर कर दिया है, क्या-क्या आपको इश्यूज आएंगे, वो फिक्स कैसे होंगे और कौन से इश्यूज हैं जिनमें आप कुछ नहीं कर सकते हो, सब कुछ मैंने डिटेल में बता दिया है। अगर आपको समझ आ गया और वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना। कोई चीज समझ ना आई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। चैनल पर नए हो और आप भी ऑनलाइन अर्निंग मेथड से, ब्लॉगिंग से वेबसाइट क्रिएट करके पैसे कमाना चाहते हो यार, तो डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि यहां पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसी के रिलेटेड कंटेंट मिलता रहता है। That's all for this video. I will meet in the next one. Till then, bye bye.